वेल, आप credit card अप्लाई करते हो या कोई पर्सनल लोन के लिए एप्लीकेशन फाइल करते हो तो उसके अप्रूवल के लिए CIBIL Score का कितना बड़ा रोल है ये तो आप सभी को पता ही होगा। अगर आपका CIBIL Score अच्छा नहीं है तो उस एप्लीकेशन को डिक्लाइन कर दिया जाएगा, रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो आपने अभी कोई credit card का एप्लीकेशन फाइल किया या किसी पर्सनल लोन के लिए अप्लाई किया और उसे रिजेक्ट कर दिया गया है और आपको ये पता भी लग गया कि वो किस रीज़न से, यानी CIBIL Score कम होने के कारण आपका जो एप्लीकेशन है उसे रिजेक्ट किया गया है, तो आपके मन में एक क्वेश्चन चल रहा होगा कि आखिर कितना CIBIL Score होना चाहिए तब हम एप्लीकेशन फाइल करेंगे, तब जाकर हमें इसका अप्रूवल मिल जाएगा। तो ये एक बहुत बड़ा इशू फेस करना पड़ता है बहुत सारे यूजर्स को। तो इसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि आपको कितने CIBIL Score होने के बाद में आपको credit card का एप्लीकेशन फाइल करना चाहिए या पर्सनल लोन के लिए एप्लीकेशन फाइल करना चाहिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पर्सनल लोन की। तो देखो, पर्सनल लोन में क्या होता है ना, कई बार आपका सिबिल थोड़ा कम भी होता है ना, तो आपको कम लिमिट के साथ में पर्सनल लोन दे दिया जाता है। जैसे कि हम कुछ पे लेटर की बात करें तो अगर आपका थोड़ा बहुत कम भी CIBIL Score होगा, जैसे कि 700 भी होगा या 700 से कम भी होगा ना, तब भी आपको जो पे लेटर में जो है एक कम लिमिट 500 हज़ार रुपये का दे दिया जाता है। और वहीं पर लोन की भी बात करें, पर्सनल लोन की, तो वो भी आपको मिल जाता है। वो इसलिए क्योंकि वो आपसे high rate of interest charge करते हैं। तो पर्सनल लोन का जो कंडीशन है थोड़ा सा अलग हो जाता है credit card के एप्लीकेशन से। बट मैं आपको फिर भी ये सजेस्ट नहीं करूंगा कि कम CIBIL Score पर आप पर्सनल लोन भी अप्लाई करें। रीजन इसका ये है कि वहां पर आपको एक high rate of interest pay करना पड़ेगा, इंटरेस्ट आपसे ज़्यादा लिया जाएगा, लेकिन आपका सिबिल अच्छा होगा तो कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे आपको मिल जाएगा। ज़्यादा और कम रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात करें तो अगर आपका सिबिल डाउन होगा, कम होगा, तो आपसे छत्तीस परसेंट या अड़तालीस परसेंट तक का per annum rate of interest लिया जाएगा। लेकिन आपका सिबिल अच्छा होगा तो आपको 12 से 13 परसेंट के per annum rate of interest पे मिल जाता है पर्सनल लोन। तो इसीलिए सिबिल बेटर होगा तब आप एप्लीकेशन फाइल करेंगे पर्सनल लोन के लिए, तो आपको अच्छा लिमिट में मिल जाएगा और कम रेट ऑफ इंटरेस्ट में मिल जाएगा। अब बात करते हैं credit card के बारे में कि आप credit card का एप्लीकेशन फाइल कर रहे हैं तो उस केस में आपका CIBIL Score कितना होना चाहिए ताकि आपको आसानी से अप्रूवल मिल जाए। तो देखिए, ये भी डिपेंड करता है कि आप किस बैंक का credit card अप्लाई कर रहे हैं। पहली चीज तो ये देख लीजिए, अगर आपका उस बैंक के साथ में रिलेशन है, आपने पहले से वहां पर अकाउंट वगैरह ओपन करवा रखा है और उस अकाउंट को अच्छी तरह मेंटेन वगैरह करते हैं, तो उस कंडीशन में आपका थोड़ा बहुत सिबिल कम भी होगा। कम इन द सेंस ऐसा नहीं है कि 500-600 होगा तो आपको अप्रूवल मिल जाएगा, बट हाँ 700, 720, 730 ऐसे होगा तो आपके credit card के अप्रूवल के चांसेस थोड़े से हो जाते हैं। बट एक रूल आप ये समझ लीजिए कि अगर आपका CIBIL Score 800 या 800 से ज़्यादा हो गया ना, उस कंडीशन में आपको जो credit card है आसानी से मिल ही जाएगा, क्योंकि जब भी आप एप्लीकेशन फाइल करोगे तो क्रेडिट ब्यूरो वाले उस बैंक को ये इंडिकेट करेंगे कि ये जो प्रोफाइल है स्टैंडर्ड कैटेगरी का है, बहुत ही अच्छा प्रोफाइल है, यहाँ पर जो रिस्क है ज़ीरो है, तो आप इसे लोन या फिर credit card दे सकते हैं। तो इसीलिए आपका जो Credit Score है 800 प्लस हो जाए तब आप किसी credit card के लिए एप्लीकेशन फाइल कीजिए तो आपको आसानी से अप्रूवल मिल जाएगा। अब बात करते हैं कि यहाँ पर 800 प्लस CIBIL Score होगा कैसे, क्योंकि अभी आपका सिबिल जनरेट होना शुरू हुआ है, तो ऐसा क्या करें कि आपका CIBIL Score 800 प्लस हो जाए, क्योंकि CIBIL Score को इंक्रीज करने के लिए भी आपको कोई पर्सनल लोन या credit card की रिपेमेंट वगैरह करनी होती है तभी आपका CIBIL Score इंक्रीज होगा ना। लेकिन आपके पास में तो ऐसा कुछ है ही नहीं, तो आप कैसे इंक्रीज कर सकते हो। तो इसका एक आसान तरीका ये है कि आप ऑफलाइन मार्केट में जाकर कोई भी चीज़ें परचेस कर सकते हैं। लाइक आपके घर में फर्नीचर की ज़रूरत है तो आप फर्नीचर जो है ईएमआई पर ले सकते हैं, फ्रिज की ज़रूरत है तो वो ले सकते हैं, टीवी की ज़रूरत है तो वो आप ले सकते हैं, या कोई मोबाइल फ़ोन भी आप ऑफलाइन मार्केट से परचेस कर लीजिए, जिसकी आप किस्तें बना लीजिए, ईएमआई पर ले लीजिए और उसकी रिपेमेंट आप टाइम से कीजिए। देन आपका CIBIL Score जो है आसानी से और जल्दी इंक्रीज होगा और उसके बाद में आप credit card के लिए एप्लीकेशन फाइल करते हैं या कहीं पर पर्सनल लोन के लिए भी एप्लीकेशन फाइल करते हैं तो वो आपको कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पर और आसानी से अप्रूव होकर मिल जाएगा। तो अगर आप भी credit card का एप्लीकेशन फाइल कर करके, पर्सनल लोन का एप्लीकेशन फाइल कर करके थक चुके हैं और आपको अप्रूवल नहीं मिल रहा है तो आप इन प्रोसेस को फॉलो कीजिए और उसके बाद में अप्लाई कीजिए। तो ये एक इंपॉर्टेंट अपडेट था उन लोगों के लिए जो भी credit card का एप्लीकेशन अभी फाइल करने जा रहे हैं लेकिन उनका अभी सिबिल बिल्ड नहीं हुआ है, तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आप अपना एप्लीकेशन फाइल कर सकते हैं। और ऐसी वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके रखिए। और CIBIL Score को चेक करने का एग्जैक्ट तरीका यानी बेस्ट तरीका कौन सा है, इसके बारे में आप जानना चाहते हैं तो आपको जो वीडियो है यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा, इस पर क्लिक करके देख सकते हैं। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।